नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel RS education centre पर। साथियों, बात करने वाले इस सेशन में रीट शिक्षक भर्ती 2022 के बारे में और बात करेंगे लेवल फर्स्ट और लेवल 2 के ज्वाइनिंग के समय आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए उसके बारे में कंप्लीट जानकारी सेशन में आपको मिलने वाली है। बहुत से डाउट कैंडिडेट के मन में है, शपथ पत्र को लेकर डाउट्स हैं, ठीक है, उनका फॉर्मेट क्या रहेगा, NOC को लेकर डाउट्स है, हेल्थ सर्टिफिकेट, पुलिस वेरिफिकेशन, इनको लेकर डाउट है। तो कंप्लीट सेशन आपके लिए साथियों ये रहने वाला है, चाहे आप लेवल 1 के कैंडिडेट हो, लेवल 2 के कैंडिडेट हो, बिल्कुल आपके लिए इंपॉर्टेंट सेशन ये रहेगा। तो सेशन को अंत तक जरूर देखिएगा और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि कॉम्पिटिशन एग्जाम से संबंधित हर ऑथेंटिक न्यूज आपको सबसे पहले मिल सके। तो बात करते हैं आपके डॉक्यूमेंट की। तो जो सबसे पहला डॉक्यूमेंट है साथियों वो आपका एप्लीकेशन फॉर्म। अब बहुत से कैंडिडेट आपको ये ज्ञान जरूर देंगे कि एप्लीकेशन फॉर्म की अब कोई नीड नहीं है, लेकिन मैं आपको बोलूँगा कि एप्लीकेशन फॉर्म आप 100% अपने साथ में रखिए जो इस भर्ती के लिए आपने फॉर्म अब भरा था। इसके साथ में आपकी 10th class की marksheet and certificate, 12th class की मार्कशीट एंड सर्टिफिकेट और इसके साथ में साथियों यहाँ पर ग्रेजुएशन की मार्कशीट और डिग्री यहाँ पर लेवल 2 के लिए है। इस चीज़ का खास करके ध्यान रखिएगा। लेवल 1 के लिए यहाँ पर जो मिनिमम क्वालिफिकेशन है वो BSTC ही है, ठीक है। यहाँ पर ग्रेजुएशन की ज़रूरत लेवल 1 को नहीं है। अगर आपने कर रखी है तो आप उसके डॉक्यूमेंट जमा करवा सकते हैं, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। लेकिन अगर आपने 12th के बाद में डायरेक्ट अगर BSTC कर रखी है तो आप BSTC के डॉक्यूमेंट जमा करवा सकते हैं। लेकिन लेवल 2 के लिए यहाँ पर साथियों बाध्यता है कि आपको ग्रेजुएशन के डॉक्यूमेंट और प्लस में BEd के ऑल ईयर की मार्कशीट और सर्टिफिकेट। तो I think आपको ये डाउट क्लियर हो गया होगा कि अब BSTC को यहाँ पर ग्रेजुएशन नहीं, अगर आपने कर रखी है तो आप जमा करवा सकते हैं, अगर नहीं कर रखी है तो डायरेक्ट BSTC के डॉक्यूमेंट आप जमा करवाइए, ठीक है। इसके बाद में दोनों को, चाहे आप लेवल 1 के कैंडिडेट हो और लेवल 2 के कैंडिडेट हो, प्रमाण पत्र जो रीट का प्रमाण पत्र आपको मिला है वो आपको यहाँ पर जमा करवाना होगा। अब जितने भी डॉक्यूमेंट्स मैंने आपको बताए हैं, 10th 12th graduation के मार्कशीट या BSTC BEd, अगर इनमें किसी में भी नाम में भिन्नता है आपकी, हो सकता है आपने एप्लीकेशन फॉर्म में नाम गलत भर दिया हो, या फिर आपका हो सकता है कि 10th class में मार्कशीट में सरनेम लगा है, 12th में नहीं लगा, ग्रेजुएशन में लगा है, तो इस प्रकार की भिन्नता है। तो उसके लिए जो सर्टिफिकेट आपने DV के समय दिया था वो बिल्कुल अभी भी लेकर जाएँ। इसके बाद में जो अगला डॉक्यूमेंट है वो आपका मूल निवास प्रमाण पत्र। मूल निवास प्रमाण पत्र राजस्थान के कैंडिडेट हो चाहे बाहर के कैंडिडेट हो, प्रत्येक कैंडिडेट को यहाँ पर देना है, चाहे आउट ऑफ स्टेट कैंडिडेट हो तो भी आपको देना है। कास्ट सर्टिफिकेट केवल राजस्थान की आरक्षित श्रेणी के लिए। अब राजस्थान में आरक्षित श्रेणी कौन कौन सी है? OBC, SC, ST और MBC, इनको अपना कास्ट सर्टिफिकेट देना है। वैलिडिटी को लेकर आप चिंतित ना हो, जो भी आपके पास में कास्ट सर्टिफिकेट है वो लेकर जाएं और जमा करवा सकते हैं। EWS प्रमाण पत्र केवल EWS श्रेणी के कैंडिडेट को देना है, इनको भी कोई अब वैलिडिटी को लेकर चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। एक डाउट आता है कि मैं अब जनरल कैटेगरी से सिलेक्ट हो गया हूँ तो क्या मेरे को OBC, SC, ST का मेरे को सर्टिफिकेट देने की ज़रूरत है? तो बिल्कुल देखिए, जो जिस कैटेगरी से आपने एप्लीकेशन फॉर्म भरा है उसका सर्टिफिकेट अपने साथ ज़रूर रखिएगा, चाहे आपका सिलेक्शन जनरल कैटेगरी से ही क्यों ना हुआ हो।
ठीक है, I think आप ये चीज़ समझ गए होंगे। इसके बाद में आपका आईडी प्रूफ, आधार कार्ड हो सकता है, पैन कार्ड हो सकता है, ठीक है, इनमें से ड्राइविंग लाइसेंस भी हो सकता है, पासपोर्ट अगर किसी ने बना रखा है तो बिल्कुल एक फ़ोटोयुक्त आईडी आपके पास में होनी चाहिए। इसके बाद में अगला जो डॉक्यूमेंट है साथियों वो आपका चरित्र प्रमाण पत्र, जो कि आपकी लास्ट कॉलेज की, अब हो सकता है लेवल 1 वालों ने बीएसटीसी ही लास्ट किया है, तो अगर आप बीएसटीसी का डॉक्यूमेंट जमा करवा रहे हो तो जो आपको चरित्र प्रमाण पत्र मिला था जहां से आपने बीएसटीसी करी है वो बिल्कुल आपको यहाँ पर जमा करवाना होगा। अगर आप लेवल 2 के कैंडिडेट हैं तो आप हो सकता है बीएड का लास्ट डॉक्यूमेंट जमा करवा रहे हैं, तो अगर बीएड का लास्ट डॉक्यूमेंट जमा करवा रहे हैं तो बिल्कुल आपको बीएड का यहाँ पर करेक्टर सर्टिफिकेट देना होगा। ये आपकी संस्था जारी करती है, जो आपने डेवी के समय भी वहाँ पर शो किया था। अगर अभी आपके पास में नहीं है तो बिल्कुल अपनी संस्था से ये जारी करवाएं। इसकी वैलिडिटी को लेकर चिंतित ना हो, अगर वो पुराना है तो वो भी वैलिड रहेगा। ठीक है, 2 चरित्र प्रमाण पत्र फर्स्ट ग्रेड के कोई भी टीचर या फिर सरकारी डॉक्टर आपको मिल जाएंगे, उनसे आप ये जारी करवाएं। ठीक है, गजेटेड रैंक के आपके जो ऑफिसर्स हैं वो होने चाहिए, लेटेस्ट होने चाहिए। ऐसा नहीं कि 6 महीने पुराने, हाँ 15-20 दिन पुराने चल जाते हैं, लेकिन ऐसा नहीं कि 6 महीने पुराने लेके जाओगे तो फिर वो नहीं चलेंगे। अन्य प्रमाण पत्र, अन्य प्रमाण पत्र में देखिए जो स्पेशल कैटेगरी जैसे विडो, डाइवोर्स, स्पोर्ट्स, एक्सर्विसमैन, अगर इस कैटेगरी से है तो बिल्कुल आप अपनी कैटेगरी के प्रमाण पत्र यहाँ पर जरूर लेकर जाएं। विडो अपने हस्बैंड का डेथ सर्टिफिकेट और एक ऐसा डॉक्यूमेंट जो आपके हस्बैंड से आपका लिंक स्थापित करता हो वो डॉक्यूमेंट जरूर लेकर जाएँ। डाइवोर्स के लिए डाइवोर्स की डिग्री आवेदन की अंतिम तिथि से पहले की होनी चाहिए। स्पोर्ट्स का सर्टिफिकेट और एक्स सर्विसमैन के डिस्चार्ज बुक और पीपीओ ये आपके पास में होने चाहिए। अब जो सबसे बड़ा डाउट है कि शपथ पत्र कौन कौन से देने हैं, 50 रुपये के स्टाम्प पेपर पर कौन सा बनवाना है और एक सिंपल पेपर पर कौन सा देना है, तो मैं ये डाउट आपका साथियों क्लियर कर देता हूँ। तो एक संतान संबंधी घोषणा पत्र देना होता है, इसका फॉर्मेट देखिए, जितने भी ये शपथ पत्र यहाँ पर मैंने लिखे हैं सभी के फॉर्मेट आपको अपने Telegram channel RS education centre search कीजिएगा। आज दोबारा मैं उसको अपलोड करवा देता हूँ, आप वो डाउनलोड कीजिए और उनको टाइप करवा लीजिए। ठीक है, तो इनके जो फॉर्मेट है वो मिल जाएंगे। 50 रुपये पर कौन सा बनवाना है, सिंपल कौन सा बनवाना है वो मैं आपको बता देता हूँ। संतान संबंधी जो घोषणा पत्र है ये साथियों आपको 50 रुपये के स्टाम्प पेपर पर देना है। दहेज संबंधी जो घोषणा पत्र है वो आपको शव घोषणा पत्र देना है, ये 50 रुपये के स्टाम्प पेपर पर आपको बनवाने की ज़रूरत नहीं है। एक विडो के लिए है तो ये विडो कैटेगरी कैंडिडेट है, इनको ही बनवाना है। विडो को पुनर्विवाह शपथ पत्र, विडो और डाइवोर्स इन दोनों को देना है, तो बिल्कुल ये आप अपना शपथ पत्र, शव घोषणा पत्र ये आपको देना है। ठीक है, इसमें कोई 50 रुपये का स्टाम्प पेपर लगवाने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, अब ये जो शैक्षणिक योग्यता वाला है ये प्रत्येक कैंडिडेट को देना है, चाहे आप मैरिड हो अनमेरिड हो, जो भी कैंडिडेट हैं, शैक्षणिक योग्यता वाला जो कैंडिडेट है जो आप शपथ पत्र देंगे साथियों ये 50 रुपये के स्टाम्प पेपर पर आपको देना है। संविधान की शपथ ये आप सिंपल पेपर पर दे सकते हैं या 50 रुपये पर, क्लियर नहीं किया है लेकिन आपको गाइड करूंगा कि आप 50 रुपये के स्टाम्प पेपर पर ये बनवाएं। धूम्रपान वाला क्लियर है कि आपको ये वचन पत्र देना है, यानी सिंपल पेपर पर भी आप दे सकते हैं, इस पर 50 रुपये का स्टाम्प पेपर लगवाने की ज़रूरत नहीं है। डाउट आता है कि दहेज वाला यहाँ पर साथियों मैरिड और अनमेरिड दोनों को देना है क्या? बिल्कुल देना है।
संतान वाला यहाँ पर ओनली मैरिड कैंडिडेट को देना है, ठीक है। तो I think आपको ये जितने भी शपथ पत्र को लेकर डाउट्स थे वो क्लियर हो गए हैं। फिर भी अगर कोई डाउट है तो टेलीग्राम पर जाइए, मोबाइल नंबर आपको मिल जाएंगे, कॉन्टैक्ट आप हमसे कर सकते हैं। मैरिड कैंडिडेट को यहाँ पर विवाह प्रमाण पत्र भी देना होगा। अगर विवाह प्रमाण पत्र नहीं है तो शपथ पत्र आपको यहाँ पर 100% देना होगा। इसके बाद में एनओसी को लेकर देखिए डाउट है कि भाई एनओसी किसको देनी है। तो जो कैंडिडेट पहले से राजकीय सेवा में है सिर्फ उनको एनओसी देनी है। अब इन्होंने एनओसी के लिए भी डायरेक्शन दिया है कि 19 जनवरी 2023 से पहले की आपकी एनओसी होनी चाहिए। 19 जनवरी 2023 इससे पहले कि आपकी एनओसी होनी चाहिए, तभी आप जो डिपार्टमेंट छोड़ के आ रहे हैं उस डिपार्टमेंट में जो आपको सैलरी मिल रही है, ठीक है, वो सैलरी आपको प्रोबेशन पीरियड के दौरान मिल पाएगी। हो सकता है बहुत से कैंडिडेट अभी प्रोबेशन पीरियड के दौरान ही हों और उनकी सैलरी अभी जो यहाँ पर आपको थर्ड ग्रेड में मिलने वाली है उस सैलरी से कम है, तो बिल्कुल आप रिजाइन दे के आ जाइए, वहाँ पर फिर आपको एनओसी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन आप पहले डिपार्टमेंट के बेनिफिट्स लेना चाहते हैं तो फिर साथियों यहाँ पर 19 जनवरी 2023 का यहाँ पर क्लियर कट बोला गया है कि उससे पहले कि आपके पास में एनओसी होनी चाहिए, और अगर उससे पहले की एनओसी आपके पास में नहीं है तो फिर आपको एक नॉर्मल जो रिजाइन होता है जहां पर कोई बेनिफिट्स नहीं मिलता है वो देने के बाद में ही आपको इस पोस्ट पर ज्वाइन करवाया जाएगा। इसके बाद में अगला डॉक्यूमेंट है यहाँ पर पुलिस वेरिफिकेशन। पुलिस वेरिफिकेशन को लेकर डाउट्स हैं कि कितने महीने पुराना चलेगा। देखिए मैं आपको गाइड करूंगा कि आप मैक्सिमम 1 महीने से ज़्यादा पुराना मत लेकर जाइएगा। रूल सबको पता है कि 6 महीने तक चलता है, लेकिन जब ज्वाइनिंग के लिए जाओगे तो प्रिंसिपल्स के नाटक आप देखोगे वहाँ पर कि आपको फिर घुमाया जाएगा, और उस समय जब ज्वाइनिंग वाले दिन जब ऐसी स्थिति पैदा होती है तो फिर साथियों यहाँ पर दिक्कतें पैदा होती है। तो I think आपने लेटेस्ट ही बनवाया होगा सबने, तो ये जो लेटेस्ट अपना पुलिस वेरिफिकेशन है वो लेकर आ जाएँ, ठीक है। अब यहाँ पर राजस्थान में देखिए इसकी ऑनलाइन प्रोसेस है, किसी में ऑफलाइन बनता है तो उसको ये नहीं सोचना है कि मेरा ऑनलाइन नहीं है, ठीक है। यहाँ पर ऑफलाइन भी एक्सेप्ट किए जाते हैं, वो अपने स्टेट के अकॉर्डिंग होता है, ठीक है। हेल्थ सर्टिफिकेट, अब हेल्थ सर्टिफिकेट को लेकर डाउट है कि कितने दिन पुराना, तो ये मैं आपको क्लियर कर देता हूँ कि ये जो आपका हेल्थ सर्टिफिकेट होगा ये आपके नियुक्ति आदेश जो जारी हुए हैं इसके बाद का होना चाहिए, ठीक है। फॉर्मेट किस फॉर्मेट में चलेगा वो भी मैंने आपको टेलीग्राम पर उपलब्ध करवा दिया है, जाकर देख लीजिएगा, उसमें ही बनवाएँ, ठीक है। कहाँ से बनवाएं, अपने नज़दीकी किसी भी सरकारी हॉस्पिटल से बनवाएं, लेकिन उस पर मेडिकल ऑफिसर के साइन होने के साथ साथ में अपने ज़िले के चीफ मेडिकल हेल्थ ऑफिसर जो CMHO होता है उसके साइन यहाँ पर साथियों होने चाहिए, तभी आपको यहाँ पर ये जो हेल्थ सर्टिफिकेट है ये वैलिड माना जाएगा। इसके बाद में कुछ डॉक्यूमेंट्स और चाहिए आपको, जैसे आपका पैन कार्ड। ये देखिए सैलरी लेने के लिए आपको आजकल ये पैन कार्ड अनिवार्य है, तो बिल्कुल ये पैन कार्ड अपने साथ में ज़रूर और रखें। इसके साथ में अपने अकाउंट नंबर मैं आपको बता देता हूँ। अकाउंट नंबर की अगर आपके पास में पासबुक है तो the best है, वरना अपने अकाउंट नंबर तो आप 100% रखें ही। इसके बाद में कुछ फ़ोटोज़ भी आपके पास में होनी चाहिए जो आपको ज्वाइनिंग के समय काम में आने वाली हैं। आपकी सेल्फ जो फ़ोटो है लेटेस्ट वो आपके पास में होनी चाहिए। तो ये जो तमाम डॉक्यूमेंट्स हैं साथियों जो मैंने आपको बताए हैं, ये बिल्कुल आपको मैं ये इसकी PDF भी मैं टेलीग्राम पर डाल दूंगा, एक बार देख लीजिएगा आराम से। इन सब डॉक्यूमेंट्स को आपको ज्वाइनिंग के समय रेडी रखना है। इनमें कोई डाउट्स है तो बिल्कुल आप क्लियर कर लीजिएगा। इस सेशन में बस इतना ही। सेशन में दी गई जानकारी अगर आपके लिए इंपॉर्टेंट रही हो तो सेशन को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।